नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ Ranjan Singh. आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कह दिया सौ साल के बाद सरकार बनेगी कांग्रेस की। बात करते हैं कांग्रेस विधायक दल के नेता हैं ajit sharma, सौ साल बाद सरकार बनाइएगा प्रधानमंत्री कह रहे हैं।
ये, ये वो कैसे जनता तय करती है कि आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी तय करेंगे? उन्नीस सौ सैंतालीस से कितने वर्ष कांग्रेस ने सत्ता में रहा, क्या क्या विकास किया, जनता सब देखिए। और आप छः सात वर्षों में क्या कर रहे हैं, खाली झूठी बोल रहे हैं। चौदह में बोला कि दो करोड़ युवकों को रोजगार देंगे, एक भी रोजगार नहीं मिला। सब बच्चे बच्चियां देख रहे हैं, सब देश पूरा देख रहा है। आपने फिर इस बार बजट में बोला है साठ लाख युवकों को रोजगार देंगे। आप रोजगार नहीं देंगे क्योंकि आप तो बड़े-बड़े पीएसयूज को, बड़े-बड़े सबको आप पांच उद्योगपतियों के हाथ में बेचने का काम कर रहे हैं, चाहे वो रेल हो, चाहे हवाई सेवा हो, चाहे एयरपोर्ट्स हो, चाहे अभी आप देखिए बीपीसीएल बेच रहे हैं, आईडीबीआई बैंक बेच रहे हैं, आप तो सबको बेचने का काम कर रहे हैं। इसलिए जनता सब देख रही है। आप कह रहे हैं सौ वर्ष, आपका ये आखिरी है और दो हज़ार चौबीस में जनता आपको उखाड़ फेंकेगी और कांग्रेस की सरकार बनेगी।
जो प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि आपके नेता ने टिकट दिया बिहार और यूपी में कोरोना फैलाने के लिए।
सर, यहाँ गरीब राज्य है, यहाँ तो कल कारखाने खोले नहीं किसी ने, छः सात वर्षों में तो कोई काम हुआ नहीं, तो लोग बाहर काम करने गए, वहाँ पे रोजगार नहीं मिल रहा था, कोरोना के चलते सब बंद कर दिया गया, लॉकडाउन हो गए, आखिर वो घर तो वापस आएंगे। आपने तो उन्हें कोई इलाज भी वहाँ नहीं की, न खाने मुहैया कराया। वो लोग बेचारे को कांग्रेस पार्टी क्या, सभी लोग जनता ने मिलकर उन लोगों को सब अपने अपने घर भेजने का काम किया और घर वापसी क्या कोरोना फैलता है। आप इलाज सही ढंग से नहीं कर सके, आपके स्वास्थ्य मंत्रालय फेल था, इसलिए आप, आप देश को जनता को फिर से ठगने का काम कर रहे हैं कि कांग्रेस ने भेजा। बिल्कुल अच्छा काम किया, वो घर आए, स्वस्थ हुए। कुछ लोग को तो कोरोना में ऐसे भी जो नहीं भी बाहर से आए वो भी मौतें हुई, क्योंकि आपका इलाज नहीं था, हॉस्पिटल में कोई व्यवस्था नहीं थी। बिहार में भी एनडीए की सरकार है और केंद्र में भी है। जवाबदेह सिर्फ केंद्र में एनडीए सरकार और बी-, बिहार में एनडीए की सरकार है, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या जदयू हो, दोषी वो लोग हैं।
जो सवाल अब खड़ा हो रहा है, बिहार की हम बात करें तो जनता दल यूनाइटेड बीजेपी आमने सामने खड़ी हो गई है, एक दूसरे पर आरोप लगा रही है।
तो आप देखे होंगे जायसवाल जी का मैंने Facebook पर पोस्ट देखा कि केंद्र सरकार महाराष्ट्र से और बंगाल से, महाराष्ट्र से इकतीस हजार करोड़, बंगाल से इक्कीस हजार करोड़ अधिक देती है बिहार को, वहाँ कोई काम नहीं हो रहा है, पैसे की जरूरत क्या है? और उन्होंने एक और लिखा है उसमें कि एक इंडस्ट्री मिनिस्टर शहनवाज जी हैं जो कुछ काम करना चाह रहे हैं। क्या उनकी सरकार भारतीय जनता पार्टी का सरकार में संलिप्त है? दो दो डिप्टी सीएम और वित्त विभाग उनके पास है, आदरणीय तारकिशोर प्रसाद जी के पास। फिर आप कह रहे हैं काम नहीं हो रहा, तो फिर पैसे जा कहाँ रहे हैं? क्या घोटाला हो रहा है? इसका तो बात करें आदरणीय जायसवाल जी और केंद्रीय मंत्री लोग और प्रधानमंत्री, क्या हो रहा है पैसे आपको नहीं देना। बिहार का बावन परसेंट, बावन पॉइंट नौ परसेंट लोग गरीबी रेखा के नीचे है। बिहार को आप इग्नोर कर रहे हैं और कल कारखाने नहीं खोल रहे हैं, और इग्नोर करेगा तो बिहार की जनता आपको दो हज़ार चौबीस में केंद्र से उखाड़ फेंकेगी।
चलिए, तो हमारे साथ थे कांग्रेस विधायक दल के नेता ajit sharma. सवाल है जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल सदन में आवाज़ उठाए हैं और कहा कि कांग्रेस 100 साल के बाद सरकार बनाएगी और यहाँ बीजेपी और जेडीयू लगातार आमने सामने खड़ी है और जिस तरीके से सवाल खड़े हो रहे हैं तो देखना है कि आखिरकार आगे क्या कुछ होता है। News4Nation के साथ नमस्कार।